आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे दिसंबर 2022 और जून 2023 में एग्ज़ाम देने वाले और अपना कोर्स COMPLETE करने वाले STUDENTS के बारे में। तो आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। तो वीडियो की अब सीधा शुरुआत करते हैं और जैसा कि आप जानते हैं कि इस समय CONVOCATION के लिए रजिस्ट्रेशन चालू है। CONVOCATION के लिए अगर आपको रजिस्ट्रेशन करना है तो 20 मार्च 2023 आपके लिए लास्ट डेट है। इसके लिए जो CONVOCATION के लिए रजिस्टर कर पा रहे हैं, 36 CONVOCATION के लिए जो STUDENTS रजिस्टर कर पा रहे हैं वो हैं जिनका एग्ज़ाम जून 2022 में या फिर दिसंबर 2021 में COMPLETE हुआ, यानी कि दिसंबर 2021 में या फिर जून 2022 में अगर आपका COURSE COMPLETE हुआ है तो आप 36 CONVOCATION के लिए रजिस्टर कर सकते हैं और अपना DEGREE डिप्लोमा CERTIFICATE भी जो 3 अप्रैल 2023 को CONVOCATION होने वाला है उसमें ले सकते हैं। लेकिन काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जिनका एक सब्जेक्ट या फिर एक असाइनमेंट उनका रह गया था और अब वो दिसंबर 2022 में COMPLETE हो रहा है, यानी कि दिसंबर 2022 में भी काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका COURSE अब COMPLETE हुआ है। और अभी जून 2023 के जो एग्ज़ाम होंगे उसमें भी स्टूडेंट ऐसे होंगे जिनका COURSE जो है वो COMPLETE होगा और उनका प्रोग्राम COMPLETE होगा, फिर उनको भी DEGREE CERTIFICATE चाहिए। DEGREE CERTIFICATE डिप्लोमा जो भी आपने किया है तो वो भी आपको मिलेगा। तो उनको जो आपका DEGREE डिप्लोमा CERTIFICATE December 2022 में जिनका COURSE COMPLETE हुआ है वो स्टूडेंट और जून 2023 में जिनका COURSE COMPLETE होगा वो स्टूडेंट, उन दोनों को ही आपके जो DEGREE डिप्लोमा CERTIFICATE हैं वो 37 CONVOCATION में दिए जाएंगे। यानी कि अभी जो 36 CONVOCATION हो रहा है उसके नेक्स्ट जो CONVOCATION होगा जिसको 37th convocation कहा जाएगा उसमें आपको DEGREE डिप्लोमा CERTIFICATE मिलेगा दिसंबर 2022 के STUDENTS को। और ये होगा कब? तो ये होगा आपका 2024 यानी कि अगले साल। जिस तरीके से अभी रजिस्ट्रेशन की पूरी प्रक्रिया चल रही है जहां पर आपको टाइम दिया जा रहा है एक महीने दो महीने का कि आप CONVOCATION के लिए रजिस्ट्रेशन कीजिए, उसी तरीके से आपको टाइम दिया जाएगा 37 CONVOCATION में भी कि आप रजिस्ट्रेशन कीजिए। हो सकता है कि जनवरी 2024 में आपके लिए उसका लिंक जनरेट कर दिया जाए और आपको एक से दो महीने का समय दिया जाए कि आप 37 CONVOCATION के लिए रजिस्ट्रेशन कर दीजिए। अगर आपको DEGREE डिप्लोमा CERTIFICATE चाहिए, आपका दिसंबर 2022 में या जून 2023 में अपना COURSE जो है वो COMPLETE हुआ। तो आपका जो दिसंबर 2022 में जितने भी स्टूडेंट हैं जिनका फाइनल रिजल्ट COMPLETE हो रहा है उनको अगले साल तक का इंतजार करना होगा अपने DEGREE डिप्लोमा CERTIFICATE के लिए। उसके बीच में आपको जब आपका COURSE COMPLETE हो जाता है और grade card में सभी मार्क्स लग जाते हैं और grade card पूरी तरीके से COMPLETE हो जाता है, उसके 30 से 40 दिन के अंदर आपको आपके घर में आपकी FINAL MARKSHEET मिल जाती है और PROVISIONAL CERTIFICATE मिल जाता है। आपको कहीं पर भी एडमिशन लेना है, कहीं पर भी अगर अपनी जॉब के लिए अपने जो CERTIFICATE वगैरह वो दिखाना है तो वहाँ पर आपका FINAL MARKSHEET और PROVISIONAL CERTIFICATE दोनों वैलिड रहेंगे। PROVISIONAL CERTIFICATE आपका तब तक वैलिड रहता है जब तक कि आपको DEGREE आपके हाथ में नहीं पहुँची। एक बार आपकी DEGREE आपके हाथ में पहुँच गई, उसके बाद फिर आप अपना DEGREE और FINAL MARKSHEET जो है उसको दिखा सकते हैं जहाँ पर भी आपको ज़रूरत हो। लेकिन जब तक DEGREE आपको नहीं मिली तब तक आप PROVISIONAL CERTIFICATE से वो सारा काम कर सकते हैं जो कि आपको DEGREE से करने हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए।